भूत होते हैं या नहीं, ये सवाल सदियों से उलझा हुआ है। दुनिया भर में ऐसे लाखों करोड़ों लोग हैं जो भूतों को मानते हैं। उनका मानना है कि भूत होते हैं और वो इंसानों को कई बार अपनी मौजूदगी का एहसास भी कराते हैं। भारत में कई सारी खूबसूरत जगहें हैं, लेकिन उनमें से कुछ ऐसी भी हैं जो आपके मन में कभी ना खत्म होने वाला डर पैदा कर सकती है। ऐसा ही डरावनी जगह भारत में भी है, जहाँ आज भी रात के समय कोई भी नहीं रुकना चाहता। Number 7, Mukesh mill. Mukesh mill Mumbai के कोलाबा में है। एक जमाने में यहाँ बहुत से मजदूर काम किया करते थे, लेकिन एक रात इस फैक्ट्री में आग लग गई, जिसकी चपेट में आने से कई सारी लोगों की जान चली गई। जिसके बाद से ही मुकेश मिल हमेशा के लिए बंद हो गया। कई एकड़ में फैली ये मिल सालों तक ऐसे ही वीरान पड़ी रही। फिर यहाँ फिल्मों की शूटिंग का काम शुरू हुआ, लेकिन उसका नतीजा ये हुआ कि बॉलीवुड स्टार्स भी इसे हॉन्टेड मानने वाले लोगों के लिस्ट में शामिल हो गए। बिपाशा बासु ने अपने एक इंटरव्यू में बताया है कि जब वो यहाँ शूटिंग कर रही थी तब उन्हें भी यहाँ कुछ होने का एहसास हुआ था। यहाँ तक कि अमिताभ बच्चन को लेकर ये कहा जाता है कि वो शूटिंग के दौरान इस जगह को हॉन्टेड तक मानने लग गए थे। उन्हें यहाँ किसी अदृश्य शक्ति के होने का एहसास होने लग गया था। यहाँ के बारे में लोग बताते हैं कि इस मिल की चिमनी के पास एक पीपल का पेड़ है। वही पीपल का पेड़ अदृश्य शक्तियों का बसेरा है और वही अदृश्य शक्तियाँ यहाँ काम नहीं होने देती। वो नहीं चाहती कि ये मिल फिर से आबाद हो। जब भी इसे शुरू करने की कोशिश की जाती है तो किसी न किसी कारण से यहाँ आग लग जाती है और काम नहीं हो पाता। Number 6, Begunkodar railway station. आपको जानकर शौक लगेगा, लेकिन भूतों के होने की आशंका के चलते इस पब्लिक प्लेस को 42 सालों तक बंद रखा गया। ये कहानी एक रेलवे स्टेशन की है जो कि पश्चिम बंगाल के पुरुलिया में है। इस स्टेशन का नाम बेगुनकोडार रेलवे स्टेशन है। ये साल 1960 में खुला था। ये स्टेशन खुलने के बाद कुछ सालों तक तो ठीक ठाक चला, लेकिन 7 साल बाद वहाँ कुछ ऐसी अजीबोगरीब घटनाएं घटने लग गई जिसने यहाँ के लोगों को डरा कर रख दिया। दरअसल कुछ ऐसी अफवाह थी कि इस स्टेशन पर एक ट्रेन दुर्घटना में एक लड़की की मौत हो गई थी, जिसके बाद एक रेलवे ऑफिसर को उसी स्टेशन पर एक महिला का भूत देखने का दावा किया गया। उस ऑफिसर की बातों को लोगों ने अनदेखा कर दिया। बताया जाता है कि स्टेशन मास्टर ने सफेद साड़ी में एक लड़की को पटरी पर चलते हुए रात के अंधेरे में देखा था। इस घटना के बाद स्टेशन मास्टर और उनका परिवार रेलवे क्वार्टर में मृत अवस्था में पाया गया। यहाँ रहने वाले लोगों का यह दावा था कि इस मौत के पीछे उस आत्मा का ही हाथ है। इस घटना के बाद लोग इस तरह से डरने लग गए कि सूरज ढलने के बाद यहाँ कोई रुकना ही नहीं चाहता था। दरअसल अंधेरा होने के बाद जब भी यहाँ से ट्रेन गुजरती थी तो उस लड़की की आत्मा ट्रेन के साथ साथ दौड़ने लग जाती। कभी कभी उसे ट्रेन के आगे पटरियों पर नाचते हुए भी देखे जाने का दावा किया गया। स्टेशन पर आने से लोग इतना डरने लग गए कि 42 सालों तक स्टेशन बंद कर दिया गया था। ट्रेन यहाँ से गुजरती तो थी लेकिन कभी रुकती नहीं थी। इस स्टेशन के आने पर ट्रेन की स्पीड बढ़ा दी जाती थी। साल 2007 में ममता बनर्जी ने एक बार फिर इस स्टेशन को खुलवाया और तब से लेकर यह अब तक खुला हुआ है। नंबर 5, भानगढ़ का किला, राजस्थान।
भारत का ये इकलौता जगह है जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने खुद एक हॉन्टेड प्लेस घोषित किया है। इस किले के आसपास जो लोग रहते हैं उनका कहना है कि इस किले से एक औरत के चिल्लाने, चूड़ियों को तोड़ने और रोने की आवाज सुनाई देती है और कई बार किले से गाने बजाने की आवाजें भी सुनाई देती है। कई लोगों ने तो एक परछाई को भी देखा है जो इस किले में घूमती हुई नजर आती है। ये किला दिन में तो बहुत ही फेमस टूरिस्ट प्लेस है, मगर रात होते ही ये जगह पूरी तरीके से सुनसान पड़ जाता है। लोगों का मानना है कि जो भी रात के समय इस किले पर गया वो कभी लौट कर नहीं आया। इस किले के भूतिया होने के पीछे की कहानी ये है कि बहुत समय पहले एक रानी हुआ करती थी। रानी रत्नावती अपने समय की सबसे खूबसूरत महिला थी। अनेक राजा महाराजा रानी रत्नावती से शादी करना चाहते थे। रानी के चाहने वालों में से एक तांत्रिक भी था। तांत्रिक को पता था कि रानी उनसे कभी विवाह नहीं करेगी, इसलिए तांत्रिक ने रानी को अपने तंत्र के वश में करना चाहा। रानी रत्नावती एक बार इत्र खरीद रही थी। उस तांत्रिक ने अपने तंत्र मंत्र और ब्लैक मैजिक के जरिए इत्र को अभिमंत्रित कर दिया और जब ये इत्र राजकुमारी के पास पहुंचा तो किसी कारण से रानी को इस पर हुए ब्लैक मैजिक का पता चल गया। फिर रानी ने इस इत्र को एक पत्थर पर फेंक कर तोड़ दिया और काला जादू उल्टा पड़ गया और जिस पत्थर पर वो इत्र गिरा उससे वो तांत्रिक घायल हो गया। लेकिन मरते मरते उस तांत्रिक ने ये श्राप दिया कि इस भानगढ़ का विनाश हो जाएगा। इस घटना के बाद एक के बाद एक ऐसी घटना हुई जिससे यहाँ के सारे लोगों की मौत होने लग गई। उस तांत्रिक ने श्राप में ये भी कहा था कि यहाँ के लोग मरेंगे और उनका वापस जन्म नहीं होगा और उन लोगों की आत्मा भटकेगी। Number 4, GB block Meerut. UP के मेरठ का जीबी ब्लॉक देश के सबसे रहस्यमयी जगहों में से एक है। जीबी ब्लॉक के बारे में कहा जाता है कि यहाँ लाल रंग की साड़ी पहनी हुई एक महिला दिखाई देती है। यहाँ के स्थानीय लोगों ने कई बार इस महिला को जीबी ब्लॉक के छत पर बैठे हुए देखा है। जो लोग इस जगह को एक्सप्लोर करने चाहते हैं उनका कहना है कि इस बंगले के अंदर धीमी मोमबत्ती की रोशनी में 4 लड़कों को बियर पीते हुए देखा गया है और जैसे ही लोग उन 4 लोगों के पास जाते हैं वो लोग अचानक से ही गायब हो जाते हैं। ये जीबी ब्लॉक इतना डरावना है कि लोग यहाँ रात तो क्या दिन में भी नहीं आते। Number 3, Kundanbagh haunted house. Hyderabad के कुंदनबाग इलाके का ये घर सबसे ज्यादा हॉन्टेड माना जाता है। दरअसल इस घर में घटी एक घटना जो आपके दिमाग को हिलाकर रख देगी। कहानी शुरू होती है एक चोर से, जो कि खाली पड़े इस घर में चोरी करने के इरादे से दीवार कूदकर घर के अंदर पहुंचा। घर के अंदर बिल्कुल भी लाइट नहीं थी। घर के अंदर बिल्कुल सन्नाटा पसरा हुआ था। चोर टॉर्च जलाकर आगे बढ़ा, तभी उसकी नजर एक कमरे पर पड़ी, जहां का नजारा देखकर वो चोर बहुत बुरी तरीके से कांप गया और चोर उल्टे पैर अपनी पूरी शक्ति से घर के बाहर भागा। घर की दीवार कूदकर कुछ दूर भागने के बाद वो रुका, क्योंकि उसने उस कमरे में 3 खून से सनी हुई डेड बॉडी देखी थी। इसी बीच उसने फोन निकाला और पुलिस को ये सब बातें बता दी कि एक घर में 3 खून हुआ है। इसके बाद पुलिस आती है और अपनी इन्वेस्टिगेशन करती है और आसपास के घरों से पूछताछ शुरू करती है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आता है। इस रिपोर्ट के मुताबिक इनकी मौत अभी नहीं बल्कि 5 से 6 महीने पहले ही हो चुकी थी। अब जब ये खबर मोहल्ले में फैली तो लोगों का दिमाग खराब होना शुरू हुआ।
आस पड़ोस का कहना था कि उस घर में 4 लोग रहा करते थे, हस्बैंड, वाइफ और उनके 2 बच्चे। कुछ दिन पहले उनका पति घर छोड़कर चला गया। अब उस घर में सिर्फ 3 लोग रहा करते थे, एक औरत और उसके 2 बच्चे। उन लोगों ने बताया कि इन लोगों की मौत 6 महीने पहले ही हो गई थी, तो रोज जिन्हें वो देखा करते थे वो कौन थे। पड़ोसियों का कहना था कि हमने उन्हें कल ही इनके गार्डन में देखा था, लेकिन ये तीनों बड़े ही अजीब हरकतें किया करते थे, इसलिए पड़ोसी भी इनसे बात नहीं करते थे। अब ये सारी बातें जानकर पुलिस भी हैरान थी। उनके लिए इस केस को सुलझा पाना एक मिस्ट्री बन गया। पुलिस ने इस केस को कई एंगल से जांच किया, लेकिन उन्हें कुछ भी पता नहीं चला। पुलिस ने हमेशा के लिए उस घर को लॉक कर दिया और केस बंद कर दिया। लोग बताते हैं कि उनके घर से जोर जोर से चीखने की आवाजें आती है। कई लोगों ने ये भी देखा है कि एक बच्ची जो खून से भरी बोतल से खेला करती है। बिजली विभाग ने इस घर की बिजली का कनेक्शन कटवा दिया है, मगर फिर भी रात को कभी कभी लोगों को इस घर के फर्स्ट फ्लोर पे एक बल्ब जलता हुआ दिखाई देता है। इसी कारण लोग इस घर में जाने से डरते हैं। Number 2, Delhi cantt. Delhi cantt इलाके को काफी भूतिया माना जाता है। कई लोगों का कहना है कि यहाँ अक्सर रात के करीब 3 बजे सफेद कपड़े पहने हुए एक लड़की लोगों से लिफ्ट मांगती हुई नजर आती है। जो लोग इसे लिफ्ट देते हैं वो उसके बाद कभी नजर नहीं आते, और जो भी गाड़ी नहीं रोकता या लिफ्ट देने से मना कर देता है तो ये लड़की उनके कार की बराबरी से दौड़ती हुई दिखाई देती है। कुछ लोगों ने इस इंसिडेंट को अपनी आंखों से देखा है, इसलिए कभी भी रात के समय किसी भी अनजान इंसान को लिफ्ट नहीं देना चाहिए। नंबर 1, गढ़ कुंडार का किला, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के निवाड़ी जिले में एक गांव है जहां गढ़ कुंडार का किला है। ये किला भारत के सबसे डरावने किलों में से एक है। यहाँ के स्थानीय लोग आज भी दिन ढलने के बाद इसके पास से गुजरने से भी डरते हैं। लोगों का कहना है कि बहुत समय पहले इस किले में कुछ लोगों की मौत हुई थी, जिनकी आत्माएं आज भी इस किले में भटक रही हैं। इस किले के बारे में एक कहानी बताई जाती है कि इस किले के बाहर रात के समय एक बारात निकला जिसमें करीब 70 से 80 लोग थे। ये सारे लोग रहस्यमयी ढंग से गायब हो गए, जिनका पता आज तक नहीं लगा। अब इस कहानी के पीछे कितनी सच्चाई है वो किसी को नहीं पता, मगर इतना डरावना होने के बावजूद भी दिन में यहाँ काफी टूरिस्ट आते हैं जो इस किले के रहस्य का पता लगाते हैं। इस वीडियो में आपने भारत के सबसे डरावने और रहस्यमयी जगहों के बारे में जाना। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।